कि आप लोग टोक्यों से वापिस आने के बाद कुछ दिन तो मालाए वालाए पहने में गया होगा है लजित क्या हुआ फिर आकर के क्या किया काफी अच्छा रहा सर मतलब बनारस में इतना लोगों ने प्यार दिया सबसे बड़ी बात तो यह थी सर होकी इतना उपर आई स्पोर्ट इतना उपर आई और इसलिए लोगों का ज्यादा प्यार लगा और देस के लिए मैडल बागयो नहीं सकता और सबसे बड़ी बात तुम्हें यह कहूंगा कि आपने सर जो हमारे डेसिंग रोम में फोन करके हम लोगों को इतना वमलोग का मनुबल बढ़ाया हारने के बाद और सर उससे बाद बहुत जोस आया सर बहुत ही अच्छा है महादेव का कृपा है सर और आपने तो उसमें सर चान चान लगा दिया है जी मैं कली होके आया सर वहां से दर्सन करके हो जो लेकिन सर अब थोड़ा अच्छा है आने वाले खिलाडियों के लिए बहुत मतलब एक प्लेटफॉं ते यार हो जाएगा जो लोग दिल्ली जाके सोनी पर जाके प्रैक्टिस करते थे यहां से निकलते यूपी से दूसरे स्टेट में खेलते जाके वह यहीं पे रुकेंगे और मैडल्स यहां से ज मुझे प्रामिस किया था वो आज पूरा किया है तो माना कहा कि ऐसा करो मैं जब मेरट हाऊँगा तम तुम्हें बिलूगा सब एस दिन से मुझे अभी तक निद नहीं आ ही आ है कि मुझे आपसे मिलना हैं अब जाकर आप्तिस करूंगे सोग्य यह जब लेंड और फ्लाइट को पेड़ देखके लगा कि आपने इलाके में आगे तो बहुत अच्छा लगा सर अगे कि इस दायत थी वह ऐसे खेल में है उन्हें को देखने वाला ही होता रही है को इस ताली वह जाने वाला होता रही है तो बहुत लोग जान रहे हैं पूरे इंडिया में कि हां हम लोग ओलम्पिक्स खेलने गए ते पहले मतलब खेल के आ जाते थे पता नहीं रहता था कि कोई उलम्पिक्स जाग कि आई है मैं गाओ में गई तो गाओ में सब बच्चे पूछते हैं कि हमें भी आर्चिरी करनी है हमें भी आर्चिरी तो सर अब मैं उनको बता दूंगी कि हमारे दरी यूनिविस्टी खुल गई है और आप अच्छी से कर सकते हो अमला पहले इसे होता था कि जो मेंढ लेकर आते देम अनी को जानते थे ओनी को मनला सपोर्ट लेकिन पहले बार सर ऐसे हो आए कि मतला हम लोगों न सब्सक्राइब एक बोट मिलता है मैं दो भी घागा था कि आप लोगों का वहां पहुतना यही बहुत बड़ी बिक्सरी है जाहिन सर कैसे हैं आप यहां अगराइस रही है और हमें अभी बहुत खुशी हुई कि जैसे हमारा पॉन्फिडेंस सर खिलाडी का सबसे बड़ी जो चीज होती है होती हुँ खेल तो वह आन यहां से बहेजा था और हम आने के बाद के आप से मिले सर हमें अश्रवाद दिया हमारा वैसे अभी भी कॉन्फिडेंस हमारा जौ आपने इंजन इस्टार्ट किया था तो हम लोग अभी आज रवाद देते रहें, सर मानिनियां, मंतरी जी और आप भी सर, सभी लोग हमें और बस हम लोग ऐसे स्टार्ट रहें और अपने देश का प्रदेश का मान बढ़ाते रहें. पहले सर पारा को सर पारा इतना नहीं देखा जाता था कि पारा भी कोई चीज आता है, पहले बहुत सारे जो विकलांग भी है, वह भी चाहते हैं कि हम भी आगे जाएं, आगे खेलें यह सर आपकी वेसे सर हो पाया है, कि आप सब जानने लगे हैं. प्रेक्टिस काफी अच्छी होती है और पहले के मुकाबले अभी जो हाई लेवल की कोचे समलों को ट्रेनिंग देते हैं सर वो काफी अच्छी ट्रेनिंग होती है वी तान नेशनल का लेकर बैठे हो आप लोग जी सर नेशनल का लेकर बैठे हैं अगर आपका आशिरवाद र करेंग मिलेगी और इस इन्वेस्टी से सर डारेक्ट इंटरनेशनल लेबल पर फॉर्म करेंगे लड़के अच्छा सुवाद बताईए क्या प्रगयती हो रही है उत्रप्रदेश की खिलाडी सर एशन गेम सो कॉमन विल्थ हो पैरलंपिको ओलंपिको हम सब खिलाडी सर वहां हम पाट्सपेट भी किये पदक भी जीत के आया सर बहुत सारे अभी जो युवा है सर पेरेंट्स आके पूछते हैं सर कि हमारे बच्चों को भी कि खेल में हम भी कैसे करें आपने सर दो सीडी दी है खेलो इंडिया और टॉप्स हम उसके बारे में सर उना उनको गाना हम हों सर अभी भी यादे सर जब मैं गोल्ड को हारा था सिल्वर जीता था थोड़ा मैं गमी में था बड़ आपका फोन आया तो मुझे लग रहा सर वो गमी भी भूल गई तो अभी भी आपको देखते सर उर्जा कई गुना हो जाती है सर अच्छा यह मुझे बताईए खिलाडि ज्यादा ज्यादा जाएं और आपका जो मैसेज है और लोगों को एक एक स्पोजल मिले कि यहां स्पोर्ट में ज्यादा ज्यादा अपना पार्टी से पसंद करें कि वर्ष आज़ादी कामरित महुक्सव है 75 साल हो रहे हैं आप लोग 75 स्कूल में जाईए और अभी नहीं पैरिस जाने से पहले 75 स्कूल कर लिजिए और 75 स्कूल में जब भी मुका में ले जाकर के बच्चों को नूट्रेशन के विशे में बताईए फिट्नेस के विशे में बताईए एक्सरसाइज करने के लिए समझाईए ये बात भी देना आज पुरे देश में सचमच में बच्चे आप लोगों को हीरो मनते हैं तो आप से इस्पायर होते हैं पहले सीने कलाकारों को जब स्थान ता उसे ज्यादा आज आप लोगों का है कोई भी खेल कुछ में अच्छा करता है बच्चों का मन करता है उसके विशे में जानना उसे जूड़ना ये आप लोगों को भी अनुपव करते होंगे ऐसा ही अनुपव आ रहा है ना स्कूलों जाएंगे बच्चों को इंस्पिरेशन बिलेगा उनको विट्नेस के लिए तुड़ा जागदूखता है कि यह और क्या नखाना दोनों सिखाना है उनको मैंने आप लोगों को कहा था परिज जाके आए मैंने कोशीट को भी कहा था और आप लोग को गयता आपको लगता है कि खेल कुछ की व्यवस्थाओं में ट्रेनिंग में साइकोलोजिकल एप्टिटूड की जो लड़ाई रहती है उसके अगर आपको अनुभवक आधार पर लगता है कि यह होना चाहिए या यह प्रॉब्लम है तो मैंने कहा था मुझे लिख करके भेजिए आपको ज्यादा जानकारी है हम लोग आपकी तरह खेल की दुनिया से नहीं निकले तो आप खुद बताओगे कि आपकी यह तकलीफ है यह बदला होना चाहिए ट्रेनिंग ऐसी होनी चाहिए हमारे पास जो साधन है वह ऐसे होने चाहिए तो मैं पक्का मानता हूं कि इंप् करेगी तो दोनों में फर्क होगा आपको बहुत खुब कामना है धन्यवाद दोस्तों